अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम आपके साथ बहुत ही मज़ेदार डिलीशियस चिकन मोमोज़ की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ हाफ़ के जी चिकन का कीमा लिया है। हमने इसके छोटे छोटे क्यूब्स करके इसे ग्राइंडर में पीस लिया है। अब हम इसमें half teaspoon black pepper powder add करेंगे। हाफ़ टी स्पून हम इसमें वाइट पेपर पाउडर ऐड करेंगे। साथ ही साथ हम इसमें हाफ़ टी स्पून सॉल्ट ऐड करेंगे, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। वन बाय थ्री टी स्पून हमने यहाँ चाइनीज़ सॉल्ट ऐड किया है और वन टीस्पून हम इसमें सोया सॉस ऐड करेंगे। अब हमने यहाँ धनिया के स्टेम लिए हैं जो कि हमने दो टेबलस्पून इसमें ऐड किए हैं। साथ ही हमने यहाँ चार टेबलस्पून हरी प्याज ऐड की है। देखिए, अब हम इसे अच्छे से एक साथ मिक्स करके लेंगे। कुछ इस तरीके से हमने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें चॉप किए हुए अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची ऐड करेंगे। हमने यहाँ तकरीबन एक टेबलस्पून अदरक चॉप, एक टेबलस्पून लहसुन चॉप और एक टेबलस्पून हरी मिर्च चॉप ऐड किए हैं। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से हमारी फिलिंग रेडी है। देखिए, अब हम यहाँ डो का प्रिपरेशन कर लेते हैं। हमने यहाँ डेढ़ कप मैदा लिया है। उसमें हम हाफ़ टी स्पून सॉल्ट ऐड करके इसे अच्छे से गूंद लेंगे। हमें इसका डो सॉफ्ट साइड में ही गूंदना है। हमने जो डेढ़ कप मैदा लिया है वो हाफ़ के जी चिकन के हिसाब से परफेक्ट मेजरमेंट्स है। आप इसी तरीके से मेजर करके बनाएं। देखिए, हमारा डो बन के रेडी हो चुका है। अब हम चटनी का प्रिपरेशन कर लेते हैं। हमने यहाँ सात से आठ लाल मिर्चें ली है, दस से बारह हमने यहाँ लहसुन की कलियाँ और दो लाल टमाटर लिए हैं। इसे हम एक पॉट में शिफ्ट करेंगे और साथ ही हम इसमें दो कप पानी ऐड करके वन टीस्पून नमक ऐड करके इसे हम ढककर हाई फ्लेम पे पाँच मिनट में पकाएंगे, जब तक कि हमारा पानी अच्छे से बॉईल ना हो जाए। बॉईल आने के बाद हम इसे स्लो करके दस से पंद्रह मिनट स्लो फ्लेम पे पकाएंगे, जब तक कि हमारे टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। तो चलिए अब मोमो को बना लेते हैं। हमने यहाँ कुछ इस तरीके से छोटे छोटे पेड़े बना लिए हैं, जो हम पूरी के लिए बनाते हैं उससे भी हमें छोटे पेड़े लेने हैं। और कुछ इस तरीके से हमने छोटी छोटी पूरियाँ बना ली हैं, देखिए मेरे हाथों पे। अब हम इस पर एक टीस्पून जितना फिलिंग ऐड करेंगे और उस पर थोड़ा सा एजेस पे हल्का पानी ऐड करके कुछ इस तरीके से हम इसको शेप देते जाएंगे। शेप आपके ऊपर है, आप चाहे तो कोई भी शेप दे सकते हैं। हम ये दो शेप देकर हमारे मोमोज़ कंप्लीट करेंगे। देखिए, दूसरा शेप कुछ इस तरीके से है। हमने एजेस पे पानी लगा लिया है और एक साइड को कुछ इस तरीके से पकड़ के दूसरी साइड हम इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे और इसे हम अच्छे से पैक करते जाएंगे। इसी तरीके से हम सारे मोमोज़ बना लेंगे। आप चाहे तो कोई भी आप कोई भी शेप बना सकते हैं। देखिए, ये बहुत इजी शेप है, आप ये इसी तरीके से बना लें। देखिए, हमने सारे मोमोज़ बना लिए हैं कुछ इस तरीके से।
अब हमने यहाँ एक मोमो स्टीमर लिया है। मेरा मोमो स्टीमर छोटा है, तकरीबन इसमें हम आठ से दस मोमोज़ बना सकते हैं। अब हमने इसमें एक लीटर पानी रखा है और हमने गैस को ऑन कर दिया है ताकि पानी में बॉईल आ जाए। और ऊपर से हमने अच्छे से ऑयल से इसको ग्रीस कर लिया है ताकि हमारे मोमोज़ चिपके ना। अब हम इसमें आठ से दस मोमोज़ ऐड करेंगे। कुछ इस तरीके से हम रखते जाएंगे। हम इसे पास पास नहीं रखेंगे, थोड़ा दूर दूर रखेंगे ताकि पकने के बाद वो एक दूसरे से चिपक ना जाए। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। देखिए हमने मोमोज़ को अच्छे से रख दिया है। अब हम इसे कवर करके 10 मिनट पे हाई फ्लेम पे हम पकाएंगे। देखिए मिर्ची और टमाटर अच्छे से पक चुके हैं। कुछ इस तरीके से टमाटर के छिलके बहुत आसानी से निकल जाते हैं। हमें टमाटर के छिलके निकाल लेने हैं और इसे ठंडा करके एक मिक्सी जार में हम शिफ्ट करेंगे। मिक्सी जार में ऐड करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे। सॉल्ट ऐड करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा मायोनीज़ ऐड करेंगे। हमने यहाँ तकरीबन दो टेबलस्पून जितना मायोनीज़ ऐड किया है, हम कैप्चर करना भूल गए। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारी चटनी बनकर रेडी हो चुकी है, बहुत ही ज़बरदस्त सी। देखिए दस मिनट के बाद हम चेक करेंगे, बिल्कुल मज़ेदार से हमारे मोमोज़ बन के रेडी हो चुके हैं। बहुत ही मज़े के लगते हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे इसका फ़ीडबैक ज़रूर बताएं। बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है और बहुत ही सिंपल तरीके से हमने बनाए हैं। आप इसे एक बार बनाएं, मुझे इसका फ़ीडबैक ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें फॉलो करना ना भूलें। Thanks for watching.